आनंद ज्ञान युक्त है। संसार का आनंद जड़ होता है। रसगुल्ला खाया? हाँ। कैसा है? बस ऐसे करो, मुंह बनाओ। लेकिन भगवान का ज्ञान ऐसा है कि भगवान तो सर्वज्ञ रहते ही हैं, दूसरे को भी दान दे देते हैं ज्ञान का। और भगवान में गुण है, अनंत गुण है, जैसे ऐश्वर्य, सब पर शासन करना, सब पर, स्वांश हो या विभिन्नांश हो, चाहे ब्रह्मा विष्णु शंकर हो और चाहे हम लोग मायाबद्ध हो, सब पर शासन, नियामन। और भगवान में माधुर्य है, मधुरता है सर्वावस्था में, और तेज है, काल पर, माया पर, सब पर शासन। और भक्त वात्सल्य गुण भी है और भक्त बच्चता भी है, अनंत गुण है। पृथ्वी के रजकणों को आप गिन सकते हैं, गुणों को नहीं गिन सकते। यो वा अनंतस्य गुणाननंता ननुक्रमिष्यन सतु बाल बुद्धि, कोई नहीं गिन सकता। और भगवान सगुण भी है, निर्गुण भी है। सगुण तो है, ठीक है, निर्गुण भी है, हाँ, दोनों कैसे हैं? नहीं, यस्तु निर्गुण इत्युक्त शास्त्रेषु जगदीश्वर प्राकृतैर्हेय संयुक्तैर्गुणैर्हीनत्व मुच्यते। पद्म पुराण कहता है प्राकृत गुणों से रहित है। ये माइक गुण जो हम लोगों पर हावी है, सत्य गुण, रजोगुण, तमोगुण, ये नहीं है भगवान के ऊपर, उनमें दिव्य गुण है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात सुनिए, ब्रह्म के तीन स्वरूप हैं, ध्यान से समझना। वदन्ति तत्तत्त्वविदस्तत्त्वं यज्ञानमद्वयं ब्रह्मेति परमात्मेति भगवानिति शब्दते। पहले स्कंद के दूसरे अध्याय का ग्यारहवां श्लोक। एक का नाम ब्रह्म, एक का नाम परमात्मा, एक का नाम भगवान। तीन भगवान नहीं, ब्रह्म एक ही है, भगवान एक ही है, उसके तीन रूप हैं।
उनमें अंतर क्या है जी रूपों में? ब्रह्म जो है, उसमें सबसे कम शक्ति प्रकट होती है, प्रकट। अपनी सत्ता की रक्षा करना और स्वरूपानंद, ये दो तो परमावश्यक है ब्रह्म को भी, और कोई शक्ति प्रकट नहीं होती, इसलिए उसको अव्यक्त शक्तिक ब्रह्म कहते हैं। दूसरा है परमात्मा। ये सगुण साकार रूप वाले होते हैं, लेकिन लीला नहीं होती, परिकर नहीं होते इनके। हाँ, तीसरा है भगवान श्री कृष्ण। इनका रूप भी है, गुण भी है, लीला भी है, धाम भी है, जन भी है, सब कुछ है और सारी शक्तियों का प्राकट्य होता है। इसीलिए इनको परतत्व कहते हैं। इन्हीं के अंश शेष सब हैं, परमात्मा भी ब्रह्म भी। यहां तक कि स्पष्ट वेदों ने कह दिया, पश्य पश्यते रुक्म वर्णम कर्तारमीशम पुरुषम ब्रह्म योनिम। ये ब्रह्म की योनि है श्री कृष्ण। गीता में कहा है ना, ये तीसरे मुंडक के पहले खंड का तीसरा मंत्र है जो मैंने बताया। और गीता में कहा है, ब्रह्मणो ही प्रतिष्ठा अमृतस्याव्ययस्य च। मैं ब्रह्म की प्रतिष्ठा हूं, ब्रह्म मुझमें स्थित है। चौदहवें अध्याय का सत्ताईसवां श्लोक। ताहार अंगेर शुद्ध किरण मंडल, उपनिषद कहे तारे ब्रह्म सुनिर्मल। श्री कृष्ण के शरीर की लाइट का नाम है ब्रह्म। और क्या है ब्रह्म का स्वरूप, यानी श्री कृष्ण का स्वरूप? सजातीय विजातीय स्वगत भेद शून्य है। और क्या है? सर्व कारण कारण है। अनादिरादिर गोविंद सर्व कारण कारणम। पांचवें अध्याय का पहला श्लोक ब्रह्म संहिता। गीता में कहा है ना, मत्त परतरम किंचन नान्यदस्ति धनंजय। मैं सबसे परे हूं, मुझसे परे कुछ नहीं है।
और आश्रय तत्व है श्री कृष्ण, आश्रय तत्व। सबके अंतिम आश्रय आधार, पृथ्वी का आधार, जल का आधार, तेज तेज का आधार, वायु वायु का आधार, आकाश आकाश का आधार, अहंकार अहंकार का आधार, महान महान का आधार, प्रकृति प्रकृति का आधार, श्री कृष्ण श्री कृष्ण का आधार कोई नहीं। एको देव सर्वभूतेषु गूढ़ सर्वव्यापी सर्वभूतांतरात्मा वेद कहता है। श्वेताश्वतरोपनिषद छठवें अध्याय का ग्यारहवां मंत्र। और श्री कृष्ण आकार वाले हैं, वो ब्रह्म आकार वाला है, नर बपू वाला, मनुष्य के शरीर वाला है। ये पसंद आया भगवान को शरीर बनाना अपना भी। यत्रावतीर्णम कृष्णाख्यम परम ब्रह्म नराकृति, विष्णु पुराण। और भगवान का धाम भी है। तावाम वास्तुन्नुष्मस मध्य यत्र गावा भूर श्रृंगा आयासा, ऋग्वेद। यद गत्वा न निवर्तन्ते तद्धाम परमम मम गीता, पंद्रहवें अध्याय का छठवां श्लोक। और भगवान कर्षक हैं। श्री कृष्ण शब्द का अर्थ क्या है? कर्षति योगिनाम चेतांसीत कृष्ण, जो परमहंसों के मन को खींच ले ज़बरदस्ती, उसको कृष्ण कहते हैं। अरे स्वयं को उनको अपने ऊपर आश्चर्य होता है, मैं इतना सुंदर हूं। विस्मापनम स्वस्थ च सौभगर्धे, तीसरे स्कंद के दूसरे अध्याय का बारहवां श्लोक। रूप देखी आपनार कृष्णेर होय चमत्कार। और श्री कृष्ण करुणामय है, सबसे बड़ा गुण, अंतिम टॉप का। कैसे मालूम? निरपेक्षम मुनिम शांतम निर्वैरम समदर्शनम अनुभ्रजाम्यहम नित्यम पूजे ये भी। भागवत में श्री कृष्ण उद्धव से कहते हैं, ग्यारहवें स्कंद के चौदहवें अध्याय का सोलहवां श्लोक। उद्धव सुन कान खोल के, मैं अपने भक्तों के पीछे पीछे चलता हूं। क्यों? उनकी चरण धूल मेरे ऊपर पड़े, मैं पवित्र हो जाऊं।
अहम भक्त पराधीनो है स्वतंत्र द्विज। नौवें स्कंद के चौथे अध्याय का तिरसठवां श्लोक। मैं भक्तों के हाथ बिका हुआ हूं, उनका दास हूं, गुलाम हूं, खरीदा हुआ गुलाम। ये मैंने थोड़ी सी परिभाषा बताई ब्रह्म की। <laughs> उनकी परिभाषा सरस्वती बृहस्पति अनंत काल तक बोलते रहे तो भी समाप्त नहीं होगा। ऐसा ब्रह्म है। अब चलो जीव पर विचार करें, मैं पर। भगवान को छोड़ो अभी, मैं मैं ये हम लोग बोलते हैं ना, मैं। किसी से पूछो आपका परिचय, आप कलेक्टर हैं, मैं डिग्री नहीं पूछता, आपको पूछता हूं। तो मैं मैं रमेश हूं। मैं आपका नाम नहीं पूछ रहा हूं, मैं आपको पूछ रहा हूं। तो मैं मनुष्य हूं, ए बॉडी है तो मनुष्य, आपका शरीर है, मैं आपको पूछ रहा हूं। है क्या आप आप करते हैं और क्या बताऊं? अपने आप को आप नहीं जानते तो आप बाहर हैं, बड़े खतरनाक हैं, आपको तो मेंटल हॉस्पिटल में रहना चाहिए। हाँ, बड़े जानने का दावा करते हैं सब लोग, और हमारे ये डिग्री है, हम एक काबिलियत रखते हैं, है बड़े बड़े वैज्ञानिक। <laughs> अपने आप को तो आप जानते नहीं, क्या जानते हैं? हाँ, तो मैं को जानना चाहिए। चलो जानने की चेष्टा करते हैं, मैं कौन है। तो पहले वेदों में गए, पादोस विश्वाभूतानि त्रिपादस्यामृतं दिवि त्रिपादूर्ध्व उदयित पुरुषा। वेद कहता है कि ये सारे जीव भगवान के अंश हैं, भगवान की शक्ति है। विष्णु शक्ति परा प्रोक्ता क्षेत्रज्ञाख्या तथा परा, अविद्या कर्म संज्ञान्या तृतीया शक्ति रुच्यते। तीन शक्ति उसमें प्रमुख है, पराशक्ति, जीव शक्ति, माया शक्ति। छह सात इकसठ विष्णु पुराण।
अरे गीता तो आपने पढ़ी है। ममैवांशो जीवलोके जीवभूत सनातन। सब जीव मेरे अंश हैं और मेरी शक्ति है। भूमिरापो नलो वायु खम मनो बुद्धिरेव अहंकार यम में भिन्ना प्रकृतिरस्तधा परे जमितस्त्वन्याम प्रकृति विद्धि में पराम जीवभूताम महाबाहो जयेदम धार्यते जगत। सातवें अध्याय का चौथा पांचवा श्लोक। गीता। अर्थात मेरी दो शक्ति है, एक परा माने जीव, एक अपरा माने माया। जीव चेतन है, माया जड़ है। स्वकृत पुरे स्वमीशो बहिरंतर संवरणम तव पुरुषम बदंत्यखिल शक्ति धृतोंश कृतम भागवत दसम स्कंद के सत्तासवें अध्याय का बीसवां श्लोक। ये सब कह रहे हैं कि जीव भगवान की शक्ति है, शक्तित्व नान सत्वम व्यंजयति। शक्ति होने के कारण जीव को भगवान का अंश कहा गया। अब वेदांत पर आ जाओ। सबसे डिटेल में बताया है वेदांत ने, मैं कौन हूँ। अंशो नाना व्यपदेशात। दूसरे अध्याय के तीसरे पाद का बयालीसवां सूत्र। यानी सब जीव भगवान के अंश हैं। और इसको सिद्ध करने के लिए और चार सूत्र बना दिए। मंत्र वर्णाच अपि च स्मर्यते प्रकाशादिवद नैवम परः स्मरति च। ये चार ब्रह्म सूत्र बनाए इस बात की पुष्टि के लिए। एक एक ब्रह्म सूत्र की लंबी लंबी व्याख्या मैं नहीं कर सकूँगा। नाना संबंध है, वेद कह रहा है, दिव्यो देव एको नारायणो माता पिता भ्राता सुहृद गति। गीता कहती है ना, ये छठवां है सुबालोपनिषद। और गीता में गतिर्भर्ता प्रभु साक्षी निवास शरणम सुहृत प्रभव प्रलय स्थानम निधानम बीजमव्ययम, नौवें अध्याय का अठारहवां श्लोक। वो हमारा सब कुछ है, माँ बाप बेटा जो कुछ कहो मुख से, सब रिश्ते भगवान से हमारे हैं।
कपिल भगवान ने कहा था येषामहम प्रिय आत्मा सुतश्च सखा गुरु सुहृदो दैवमिष्टम। तीसरे स्कंद के पच्चीसवें अध्याय का अड़तीसवां श्लोक। ठीक। और जीव की दूसरी परिभाषा, जीव अणु है कि विभू है कि शरीराकार है, ये डाउट है। यानी सर्वव्यापक है या शरीर के बराबर होता है या बहुत छोटा सा होता है, कैसा होता है? तो वेदों में चलिए। वेद कहता है अनुप्रमाणात कठोपनिषद, पहले अध्याय की दूसरी बदली का आठवां मंत्र। वो अणु होता है, बहुत सूक्ष्म, जिससे अधिक सूक्ष्म कुछ न हो। तभी तो आप लोग जब मरते हैं, शरीर छोड़ते हैं तो कोई देखता नहीं किधर से गया। बड़े बड़े वैज्ञानिक बड़े बड़े यंत्र लगा के देखने की चेष्टा करते हैं, नहीं देख पाते। इतना सूक्ष्म है। और फिर एषोणुरात्मा मुंडकोपनिषद भी कह रहा है, तीसरे मुंडक के पहले खंड का नौवां मंत्र। सूक्ष्माणामप्यहम जीव, भागवत भी कह रही है। ग्यारहवें स्कंद के सोलहवें अध्याय का ग्यारहवा श्लोक। अणु होता है। और वेदांत ने तो बड़ा लंबा लेक्चर दिया है। उत्क्रांत गत्या गति नाम। वेदांत ने कहा कि देखो जीव की बाहर जाना, ऊपर जाना, फिर लौट के आना, ये लिखा है वेद में। तो सर्वव्यापक कैसे हो वो? अणु ही सामान होगा जो इस प्रकार जाता है शरीर से निकल के बाहर। हाँ। कौशिक की उपनिषद तीसरे अध्याय का चौथा मंत्र। सयदास्मात् शरीरादुत्क्रामति सहैवैतै सर्वैरुत्क्रामति। जोई वृषभानु नंदिनी राधे, सोई मम स्वामिनी श्री राधे।
सोई वृषभानु नंदिनी राधे, सोई मम स्वामिनी श्री राधे।
जाको नित्य धाम बरसानो, जाको नित्य धाम बरसानो, सोई मम स्वामिनी श्री राधे।
जोई वृषभानु नंदिनी राधे, सोई मम स्वामिनी श्री राधे। राधे। जोई वृषभानु नंदिनी राधे, सोई मम स्वामिनी श्री राधे।
जाको रास स्थल वृंदावन, जाको रास स्थल वृंदावन, सोई मम स्वामिनी श्री राधे।
जोई वृषभानु नंदिनी राधे, सोई मम स्वामिनी श्री राधे। जोई वृषभानु नंदिनी राधे, सोई मम स्वामिनी श्री राधे।
जोई की रति की रति की मूरति, जोई की रति की रति की मूरति, सोई मम स्वामिनी श्री राधे।
राधे। जोई वृषभानु नंदिनी राधे, सोई मम स्वामिनी श्री राधे। राधे। जोई वृषभानु नंदिनी राधे, सोई मम स्वामिनी श्री राधे।